इकाई तीन समझदार नन्ही तीन समझदार नन्ही विद्यार्थि मित्रो आपके शिक्षक क्रमशह आपको कहानी के परिछेत का पठन करवाएंगे पढ़ो और सुनो कहानी एक बड़ासा तालाब जहां एक नहीं बठक अपनी मां के साथ रहती थी उसी तालाब के किनारे एक बिच्चु भी रहता था और तालाब के पास दलदल भी था एक दिन नन्ही बठक तट पर आई तो उसने देखा कि एक बिच्चु दलदल में फसा है बिच्चु ने नन्ही से प्राथना की बहन मुझे बचा लो नन्ही को उस पर दया आ गई उसने बिच्चो को दलदल से उठा कर सूखे स्तान पर रख दिया बिच्चो को शैतानी सूजी उसने नन्ही को डंक मार दिया नन्ही पीडा से तड़ पुठी उसने बिच्चो से पूछा क्यों भाई तुमने मुझे डंक क्यों मारा बिच्छू लापरवाही से बोला क्या करूं डंक मारना मेरा स्वभाव है नन ही बोली तुम यह गंदी आदत छोड़ दो नहीं तो कोई मुसीवत में तुम्हारी रक्षा नहीं करेगा बिच्छू उसकी बाद अंसुनी कर आगे बढ़ गया नन ही अपनी मा के पास नदी में चली गई मा ने पूछा नन ही बेटी तुम कहां रह गई थी नन ही बोली मा एक बिच्छू दलनल में सस गया था उसे बचाने में देर हो गई मा खुशो कर बोली बेटी यह तुमने बहुत अच्छा काम किया है नन ही बोली लेकिन बदले में उसने मुझे डंक मार दिया मा बोली बिच्छू अपनी गंदी आदत का गुलाम है तुम उसे चाहे कितनी बार बचाओ वह बार बार डंक मारता रहेगा नन ही बोली मा मैं उसकी गंदी आदत चुड़ा कर रहोंगी कुछ दिन बाद बिच्छू के प्राण पुना संकट में पड़ गए इस बार वह पानी की धारा में चागिरा और डूबने उतराने लगा मौत सामने देखकर बिच्छू को नन ही की याद आई वह नन्नी को पुकारने लगा नन ही ने उसकी करुण पुकार सुन ली वह जपटकर बिच्छू के पास आगई सहसाही उसके मन में विचार आया अब मैं इस गंदे स्वभाव वाले बिच्छू को नहीं बचाऊंगी बिच्छू गिरगिराने लगा बहन मुझ पर दया करो नन ही का मन डोल गया उसने सोचा हो सकता है इसने अपनी गंदी आदत छोड़ दी हो नन ही ने बिच्छू को दोबारा जीवन दान दिया बिच्छू अपने स्वभाव के अनुसार उसे डंक मारने के लिए आगे बढ़ा नन ही उसका इरादा समझ गई वहाँ मुस्कुरा कर बोली बिच्छू भाई ठिठक क्यों गए दंक मारो बिच्छू शर्म से पानी पानी हो गया वहाँ किसी आ कर बोला बहन एक बात बताओ मैंने सदा तुम हरे साथ विश्वास घाप किया फिर भी तुमने मेरे साथ भलाई ही की ऐसा क्यों? नन ही बोली भलाई करना मेरा स्वभाव है मैं तुमसे बदला लेने के लिए अपनी अच्छी आदत क्यों शोड़ दू? मेरा काम बचाना है मैं मुसीबत में पड़े को बार बार बचाती रहोंगी तुम्हारा काम डंक मारना है तुम मारते रहो देखती हूँ कौन जीतता है? बिच्छू पस्तावे से भर गया बोला नन ही बहन आज तुम जीत गई मैं वचन देता हूँ कि अब मैं किसी निर्दोष जीव को डंक नहीं मारूंगा नन ही खुश होकर नदी में चल दी मा ने आज फिर पूछा बेटी कहां देर कर दी? नन ही ने पूरी घटना बता दी मा प्यार से बोली प्यारी समझदार नन ही भले लोग अपनी बार बार की भलाई से इसी तरह बूरे लोगों को भला बनने की राह दिखाते हैं नन ही प्रसन्द होकर थिरकने लगी एक बड़ा सा तालाब जहां एक नन ही बतक अपनी मां के साथ रहती थी उसी तालाब के किनारे एक बिच्छु भी रहता था और तालाब के पास दलडल भी था एक दिन नन ही बतक तट पर आई तो उसने देखा कि एक बिच्छु दलडल में फसा है बहन मुझे बचा लो नन ही को उस पर दया आ गई उसने बिच्छु को दलडल से उठा कर सुखे स्थान पर रख दिया बिच्छु को शैतानी सुझी उसने नन्नी को डंक मार दिया नन्नी पीडा से तड़प उठी जो भाई तुमने मुझे डंक क्यों मारा क्या करूँ डंक मारना मेरा सुबाव है तुम यह गंधी आदत छोड़ दो नहीं तो कोई मुसीबत में तुम्हारी रक्षा नहीं करेगा बिच्छु उसकी बात अंसुनी कर आगे बढ़ गया नन्नी अपनी मा के पास नदी में चली गई नन्नी बेटी तुम कहां रह गई थी मा एक बिच्छु तलदल में पस कया था उसे बचाने में देर हो गई बेटी यह तुमने बहुत अच्छा काम किया है लेकिन बदले में उसने मुझे डंक मार दिया बिच्छु अपनी गंदी आदत सा गुलाम है तुम उसे चाहे कितनी बार बचाओ वो बार बार जंक मारता रहेगा मा मैं उसकी गंदी आदत छुडाता रहंगी कुछ दिन बाद बिच्छु के प्राण पुना संकत में पड़ गए इस बार वो पानी की धाला में जा गिरा और डोबने उतराने लगा मौत सामने देखतर बिच्छु को नन्नी की याद आई वो नन्नी को पुकारने लगा नन्नी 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 ने उसकी करूर पुकार सुन ली वो जपट कर बिच्छु के पास आ गई अब मैं इस गंदे सोभर माले बिच्छु को नहीं पचाओगी बहान मुझ पर दया करो नन्नी का मन डोल गया हो सकता है इसने अपनी गंदी आतर छोड़ दी हो नन्नी ने बिच्छु को दोबारा जीवन दान दिया बिच्छु ने अपने स्वभाव के अनुसार उसे डंक बानने के लिए आगे बढ़ा नन्नी उसका इरादा समझ गई बिच्छु भाई ठिठक क्यों गए तंक मारो बिच्छु शर्म से पानी पानी हो गया बहन एक बात बताओ मैंने सदा तुमारे साथ विश्वास गात किया फिर भी तुमने मेरे साथ बलाई ही की ऐसा क्यों? भलाई करना मेरा स्वभाव है मैं तुमसे बदला लेने के लिए अपने अच्छी आदद क्यों छोड़ दूँ मेरा काम बचाना है मैं मुसीबत में पड़े को बार बार बचाती रहूंगी तुम्हारा काम दंक मारना है तुम मारते रहो देखती हूं कौन जीतता है नन्ही बहन आज तुम जीत गई मैं वचन देता हूं अब मैं किसी निर्डोस जीव को डंक नहीं मारूंगा नन्ही खुशो कर नदी में चल दी बेटी, कहां बेर कर दी नन्ही ने पूरी घटना बता दी प्यारी समझदार नन्ही बले लोग अपनी बार-बार की भलाई से इसी तरह बुरे लोगों को भला बनने की राह दिखाते हैं नन्ही प्रसंद होकर फिरकने लगी बोध इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि अच्छे लोग अपनी बार-बार की भलाई से इसी तरह बुरे लोगों को भला बनाने की रहा दिखाते रहते हैं शंकर सुल्तानपुरी विद्यार्थी मित्रो आपने ननही की कहानी तो सुनी चलो एक ऐसी ही अल्य कहानी के कुछ चित्र यहां पर है अपने शिक्षक की मदद से चित्रों पर चर्चा करते हुए कहानी बनाईए चित्र देखकर कहानी का निर्मार कीजिए बाल दोस्तों आपने कई प्रकार की घटनाओं के बारे में सुना होगा आप यहां पर जो घटना देख रहे हैं उसके बारे में नीचे दिये गए प्रशनों की मदद से सोच कर घटना का वरणन कीजिए प्रशन एक यह घटना कैसे घटी होगी दो अकस्मात होने पर क्या हुआ होगा तीन अकस्मात का कारण क्या होगा चार अकस्मात के समय हमें कौन सी सावधानी रखनी चाहिए पांच आपने ऐसी घटना कब और कहा देखी थी विद्यार्थिमित्रो आपने संग्या की जानकारितो प्राप्ट की है संग्या के बार-बार के पुनरुक्ती को रोकने के लिए सर्वनाम का प्रयोग होता है उसका एक अभ्यास यहां प्रस्तुत है जिसे ध्यान से सुनिए बाद में पढ़िये सर्वनाम निम्नलिखित परिछेद को पढ़िये रमेश अच्छा लड़का है रमेश के पिताजी शिक्षक है रमेश की माताजी ग्रेहिनी है रमेश का बड़ा भाई कालेज में है रमेश कक्षाच्छे में पढ़ता है रमेश मेरा अच्छा मित्र है रमेश चतुर है, मैं और रमेश साथ में खेलते हैं रमेश अच्छा लड़का है, उसके पिताजी शिक्षक है, उसकी माताजी गुरुहिनी है, उसका बड़ा भाई कालेज में है, वह कफ्षाच्छे में पढ़ता है, वह मेरा अच्छा मित्र है, वह चतुर है, हम साथ में खेलते हैं. निमना लिखित वाक्य पढ़िये, एक, मैं डाक्टर बनना चाहता हूँ, दो, तुम तो शिक्षक होना, तीन, आप व्यापारी कैसे बन गए, चार, वह काम मुझसे नहीं होगा, पांच, तुम्हें क्या पसन है, छे, दाल में कुछ कम है, साथ, मैं अपने आप काम कर लूँ बाल दोस्तों, इन वाक्यों के अभ्याद से आपको पता चला होगा कि संग्या के बदले इन शब्दों का उप्योग हुआ है, मैं, तुम, आप, वह, तुम्हें, कुछ, अपने आप, जैसे शब्दों को सर्वनाम कहा जाता है, अब आप इन शब्दों का उप्योग कर वा गली किये